हार छोटी मोटी चीज कोई भी बड़ा सामान खर दें जिसमें हमारे विश्व कर्मा साथ्यों की चाप हो भारत की मिट्टी और पसेज्य की महेक हो मेरे वाइब परिवार जनो आज का विश्वित होता हुआ भारत हर छेत्र में अपनी नई पहचान बना रहा है कुछ दिन पहले हमने देखा है कि कैसे भारत मंडबग को लेकर दुनिया भर में चर्चा हुई है ये इंटरनेशनल एग्जिबिशन सेंटर यशो भूमी इसी परमपरा को और भव्यता से आगे बढ़ाता है और यशो भूमी का सीधा जिदा थन्देश है इस भूमी पर जो भी होगा यश ही यश्प्राप्त होने वाला है ये भविश्च के भारत को सोकेस करने का एक शांदार सेंटर बढ़ेगा साथियों भारत के बड़े आर्थिक सामर्थ बड़ी व्यापारिक शक्ति को सोकेस करने के लिए भारत की राजदानिवें जैसा सेंटर होना चाहिए ये वो सेंटर है इसमें मल्टि मोडल कनेक्टिविटी और पीम गति शक्ति के दर्शन एक साथ होते हैं अब देखिए ये एरपोर्ट के पास में है इसको एरपोर्ट से कनेक करने के लिए मेट्रो की सुविधा दी गई है आज यहां मेट्रो स्टेशन का भी उद्गाटन हुआ है इस मेट्रो स्टेशन सीधा इस कॉम्प्लेश से जुड़ा हुआ है इस मेट्रो सुविधा के चलते दिल्ली के अलग हिस्सों से लोग का समय बहुत आसानी से कम समय में यह यहां पहुँच पाएंगे यहां जो लोग आएंगे उनके लिए ठैरने का मनोरंजन का शौपिंग का टुरियम का पूरा इंतजाम यही इस पूरे इकोसिस्टिम में बनाया हुआ है पूरी वबस्ता में बना हुआ है मेरे परिवार जोनों बदलते हुए समय के साथ विकास के रोजगार के नए नए सेक्टर्स भी बनते हैं आज से 50-60 साल पहले कोई इतनी बड़ी आईटी इंडस्ट्री के बारे में सोज भी नहीं सकता था आज से 30-35 साल पहले सोचल मीडिया भी एक कलपना भरी था अब दुनिया में एक और बड़ा सेक्टर बन रहा है जिसमें भारत के लिए असीम संभावना है यह सेक्टर है कांफरेंस टूरीजम का पूरी दुनिया में कांफरेंस टूरीजम इंडस्टी पचीस लाग करोड से भी जादा है हर साल दुनिया में 32,000 से भी जादा बड़ी एक्जिबिशन लगती है एक्षपो होते हैं आप कल्पना कर सकते हैं जिस देश की आबादी 25 करोड होगी लोग वहां भी कर देते हैं यहां तो 140 करोड के आबादी है जो आएगा वो माला माल हो जाएगा बहुत बड़ा मार्केट है कांफरेंस टूरीजम के लिए आने वाले लोग एक सामान ने टूरिस्ट की अपेक्षा कई गुना जादा पैसा खर्च करते हैं इतनी बड़ी इंडस्टी में भारत की हिस्सेदारी सिर्फ एक परसेंट है सिर्फ एक परसेंट भारत की ही अनेकों बड़ी कबडियां हर साल अपने इवेंट्स बहार करना के लिए मजबूर हो जाती है आप कलपना कर सकते हैं कि देश और दुनिया का इतना बड़ा मार्केट हमारे सामने हैं अब आज का नया भारत खुद को कांफ्रेंस टूरिजम के लिए भी तैयार कर रहा है और साथियों आप सब जानते हैं एडवेंचर टूरिजम एडवेंचर टूरिजम वही होगा जहां एडवेंचर के साधन संसाधन हो मेडिकल टूरिजम वही होगा जहां आधुनिक चिकित सा सुविदाय हो स्पिरिचल टूरिजम वही होगा जहां एतियासिक धार्मिक स्पिरिचल अक्टिविटी हो हैरिटेज टूरिजम भी वही होगा जहां हिस्ट्री और हैरिटेज का बहुल्य हो इसी तरह conference tourism भी वही होगा जहाँ events के लिए, meetings के लिए, exhibition के लिए जरूरी साधन संसाधन हो इसलिए भारत मंडपम और यशो भूमी ये ऐसे center है वो बिल्ली को conference tourism का सबसे बड़ा hub बनाने जा रहे अकेले यशो भूमी सेंटर से ही लाखों युवाओं को रोजगार मिलने की संभावना है यशो भूमी भविश्य में एक ऐसा स्थान बनेगा जहाँ दुनिया भर के देशों से लोग international conference meetings exhibitions इन सब के लिए क्यों लगने वाली है आज मैं दुनिया भर के देशों में एक्जिबिशान और इवेंट्स इंडस्टी चे जुड़े लोगों को हिंदुस्तान में दिल्ली में यशो भूमी में विशय श्रूप चे आमंत्रित करता हूं मैं देश की पूरा पस्तीम उत्तरदख्षेन हर छेत्र की फिल्म इंडस्ट्री टीवी इंडस्ट्री को आमंत्रित करूंगा आप अपने अवार्ड्स हमारव फिल्म फरस्टिबल यहां आयोजीत करिए फिल्मों के पहले शो यहां अविजित करिए मैं इंटरनेशनल इवेंट्स कंपनीज एक्जिमिशन सेक्टर से जुड़े लोगों को भी भारत मंदपाम और यशो भूमी से जुड़ने को आमंत्रित करता हूं मेरा परिवार जानो मुझे विश्वात है भारत मंदपाम हो या यशो भूमी ये भारत के आतिथ्य भारत की स्रेश्टता और भारत की भव्यता के प्रतीक बनेंगे भारत मंदपाम और ये यशो भूमी दोनों में ही भारत के संस्कृति और अत्या दुनित स्विधाओं इन दोनों का संगम है आज ये दोनों भंव्य प्रतिश्टान नए भारत की यश्गाधा देश और दुनिया के सामने गा रहे हैं इनमें नए भारत की आकांच्छाओं का प्रतिमिंब भी है जो अपने लिए सबसे बहतरीन सुविधाएं चाहता है अफ़ां प्रतिमिंब भी है